स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से Meri Bhojanshala में। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाली आलू की इडली की रेसिपी। इस इडली को बनाने में हमें दाल और चावल भिगोने की आवश्यकता नहीं होती है। तो चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं। और यदि आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। तो आइए इडली बनाना शुरू करते हैं। आलू की इडली बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में एक कप सूजी डाल देते हैं। गैस की आंच को धीमा कर देते हैं और सूजी को इस तरीके से चलाते हुए एक से दो मिनट तक भून लेते हैं। इस सूजी का हमें कलर चेंज नहीं करना है, बस हमें इसे एक से दो मिनट तक भूनना है। ऐसा करने से सूजी की कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाती है। तो अब हमारे यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं, गैस को बंद कर देते हैं। लेकिन अभी हमारा पैन यहाँ पर गर्म है, इसलिए हम इसे कुछ देर के लिए इसी में चला करके थोड़ा ठंडा कर लेते हैं ताकि पैन में सूजी जले नहीं। अब हम यहाँ पर बना रहे हैं आलू की इडली। तो मैंने यहाँ पर दो छोटे साइज़ के आलू लिए थे, आलू को छील करके वो छोटे पीसेस में काट लिया है। तो इन्हें हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं और साथ ही में अब हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्ची और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे मैंने यहाँ पर छोटे पीसेस में काट करके रखा है। आधा कप पानी डाल देते हैं और अब हम इसे अच्छे से पीस लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसका स्मूथ पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। ये देखिए इस तरह से इसे हमें पीसना है, इसमें कोई भी आलू की गांठें वगैरह नहीं रहनी चाहिए। अब हम इस पेस्ट को एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें सूजी डाल देते हैं जो हमने हल्की सी सेक करके रखी है। साथ ही में इसमें एक कप दही डाल देते हैं और अब हम इसमें आधा कप पानी डाल देते हैं और सभी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिला लेते हैं। तो इसका बैटर हमें इडली के बैटर की तरह ही रखना है। जिस तरह से हम सूजी की इडली बनाते हैं उसी तरह से इसका हमें बैटर रखना है। तो यहाँ पर हमारा बैटर बन करके तैयार है। इसको हम 10 मिनट के लिए ढक करके रख देते हैं ताकि सूजी सेट हो जाए। तो अब हमारे यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं और बैटर रेस्ट कर चुका है। तो अब हम इसमें एक चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और साथ ही में इसमें एक पाव इनो का डाल देते हैं और ऊपर से हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल देते हैं। सभी को हम यहाँ पर एक बार अच्छे से मिला देते हैं। तो इस बैटर को बनाने में टोटल मैंने यहाँ पर एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। तो अब ये हमारा बैटर इडली बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो सबसे पहले हम इडली की प्लेट को तेल लगा करके चिकना कर लेते हैं। ऐसा करने से जब हम इसमें से इडली निकालेंगे तो बहुत ही अच्छे से निकल जाएगी। और अब हम तेल लगी हुई प्लेट में दो दो चम्मच बैटर भर देते हैं। मैंने यहाँ पर इडली स्टैंड में दो गिलास पानी को पहले से ही उबलने के लिए रख दिया था। पानी में भी अच्छा सा उबाल आ चुका है।
और अब हम इन प्लेटों को इडली के स्टैंड में रख देते हैं और ऊपर से हम इसे कवर कर देते हैं। पंद्रह मिनट के लिए हम इसे मीडियम आंच पर ही पकने देते हैं। तो अब हमारे यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके हैं और इडली को हम इस तरीके से चाकू से चेक कर लेते हैं। ये देखिए, चाकू एकदम से क्लीन आया है, यानी कि हमारी इडली बनकर के तैयार है। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं, थोड़ा ठंडा होने देते हैं। और जब इडली ठंडी हो जाए तब आप इसे इस तरीके से निकालें। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट और एकदम जालीदार इडली बनी है। तो अब हम इसे एक प्लेट में रख लेते हैं और सारे इडली को हम इसी तरीके से बाहर निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सारे इडली बाहर निकाल लिए। बहुत ही सॉफ्ट और एकदम मुँह में घुल जाने वाली इडली बनी है। तो अगर आप चाहें तो इन इडली को चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं, लेकिन हम इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए गैस पर एक तड़का पैन रख देते हैं और इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच राई के दाने। राई को हल्का सा चटकने देते हैं और गैस को हम बंद कर देते हैं। और बंद गैस में हम इसमें डाल देते हैं आठ से दस करी पत्ता। साथ ही में हम इसमें डाल देते हैं चार से पाँच सूखी खड़ी लाल मिर्ची को तोड़ करके डाला है और इस तरीके से इसे चला देते हैं। और अब हम इसमें डाल देते हैं दो से तीन चम्मच पानी और फिर से हम इसे अच्छे से हिला देते हैं। तो ये हमारा तड़का बनकर के तैयार है। हम इडली के ऊपर थोड़ा थोड़ा सा तड़का इस तरीके से डाल देते हैं। इससे ये इडली खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारी एकदम सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाली आलू की इडली बनकर के तैयार है। आप इसे नारियल की चटनी और सांभर के साथ सर्व करें। तो दोस्तों, आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और यदि आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर ज़रूर से करें। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।